मैं एक अच्छा क्रिकेटर बनने के लिए मैं प्रोफेशनली आठ से दस साल प्रैक्टिस किया, लेकिन जब मैं trading को एज अ करियर चूज किया हूं तो मैं यहाँ से मतलब आते ही साथ में सिक्सटी सेवेंटी परसेंट अपने कैपिटल का ट्रेड कर रहा हूँ, विच इज रॉन्ग।
ओके।
तो उसके बाद जो मेरा एक ट्रेड था रिलायंस पे, जो चौदह परसेंट का मतलब ट्रेड था, तो वो ट्रेड ऐसा था कि उसके बाद मैं कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा। आप शुरुआत ऑप्शन trading से कियो,
हम्म।
रेड फ्लैग भाई, सॉरी टू से, बट अब है तो है। हम लोग इस मंथ का भी एक काम करूंगा, हम लोग वेरीफाइड PNL शेयर करेंगे और सिर्फ इस मंथ का ये पॉडकास्ट हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं जून ट्वेंटी को, और अभी तक बीस दिन का प्रॉफिट है 5 lakh रुपए। तो I made like now my I will say it's close to one C R.
So guys welcome to the Amrevx show once again. और आज है हमारे साथ एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल गेस्ट अभिषेक भाई, और इनको मैं जो है ऑलमोस्ट, अ, बोल सकते हो बचपन से जानता हूँ। हमारे फैमिली फ्रेंड्स रह चुके हैं, लाइक पेरेंट्स जो हैं। एंड, uh, मैं इनसे वापस जिम में मिला, बीच में बात नहीं होती थी, और जब जिम में मिला तो इन्होंने बताया कि ये trading करते हैं। और दो साल में मैंने इनका खुद का PNL देखा, भाई ये स्विंग ट्रेडर हैं, Swing Trading स्पेशलिस्ट आप इनको बोल सकते हैं, और बहुत ही अच्छा पैसा कमाया है। तो आज हम वेलकम करते हैं मिस्टर अभिषेक तिवारी को टू the Amrevx show. So भाई कैसे हो?
थैंक यू शाश्वत भाई, pleasure being here, thank you for having me.
crazy crazy. So भाई, आ, पहले तो आप हमारी ऑडियंस को बताओ कि आपने ये जर्नी स्टार्ट कैसे की?
Hmm. Trading की जर्नी भाई स्टार्ट ऐसे हुई कि सबसे पहले मैं प्रोफेशनल क्रिकेटर था, ठीक है।
ओके,
तो जब से एक कॉन्शियसनेस होती है ना पाँच साल की उम्र से कि मैं क्या कर रहा था, तब से एक ही था कि इंडिया के लिए खेलना है, ठीक है। लेकिन इवेंचुअली हुआ क्या, जब अंडर नाइनटीन का लास्ट अटेम्प्ट था तो समथिंग वेरी पर्सनल हैपेंड कि यार उसके आगे कंटिन्यू नहीं कर सकता था, ठीक है। तो तब मैं क्या किया, आइल्स वगैरह के लिए प्रिपेयर करना चालू किया। तो मैं देखा कि यार जितने भी लोग हैं जो लोग अब्रॉड जा रहे हैं, सबको मतलब वॉल स्ट्रीट में जाना है, फाइनेंस की फील्ड में जाना है। तब मैं रिसर्च करना चालू किया फाइनेंस वगैरह के बारे में और इवेंचुअली trading में इंटरेस्ट आ गया। तो ऐसे trading की जर्नी स्टार्ट हुई मेरी।
क्रेजी। तो भाई आप कहाँ से हो अभी, ऐसे बिलोंग कहाँ से करते हो, born and brought up in?
Born in brought up both in Raipur, Chhattisgarh.
Okay, and, uh, उसके बाद आप स्टडीज़ के बाद आईलेट्स वगैरह करते करते trading में पहुंच गए।
हाँ हाँ, सबसे पहले जब मैं आइल्स वगैरह के लिए प्रिपेयर करना चालू किया तो university of East London, university of Frankfurt वगैरह से ऑफर लेटर जब आया, तब मैं वो ऑफर लेटर को अपने घर वालों के सामने रखा कि यार यहाँ मैं जा सकता हूँ four days a week college वगैरह, लेकिन मेरी प्रेफरेंस है कि मैं एक साल आप लोग मेरे को दो, मैं बिजनेस करूँ, बिजनेस करना ट्राई करूँ। तो that's how I got into trading.
Crazy crazy.
हाँ भाई।
तो अभिषेक भाई, um, कितना कमा लेते हो?
भाई हम लोग इस मंथ का भी एक काम करूंगा, हम लोग वेरीफाइड PNL शेयर करेंगे और सिर्फ इस मंथ का ये पॉडकास्ट हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं जून ट्वेंटी को, और अभी तक बीस दिन का प्रॉफिट है 5 lakh रुपए।
Crazy.
Verified PNL will share.
Guys tier two city से अभिषेक तिवारी हैं एंड बीस दिन के अंदर 5 lakh रुपए, और वो भी वेरीफाइड PNL के साथ जो हम लिंक इन डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे।
हाँ श्योर।
भाई मतलब कैसे आपको पहली बार stock market के बारे में किसने बताया?
भाई रिसर्च जब कर रहा था ना, जैसे मैं आपको बताया कि फाइनेंशियल मार्केट्स क्या होते हैं, वॉल स्ट्रीट में क्या होता है, तो इवेंचुअली पता चला कि यार trading एक बहुत अच्छा करियर हो सकता है। Let me tell you one thing कि जैसे ही मैं आइल्स वगैरह के लिए मतलब प्रिपेयर कर रहा था, ठीक है, तो मेरे को था यार कि कौन सा अच्छा बिजनेस है जो मैं पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद कर सकता हूँ, ठीक है, तो मैं सारे बिजनेसेस के बारे में देखना चालू किया।
Okay.
मेरे को इंटरेस्ट आया होटल बिजनेस के अंदर, ठीक है, तो इवेंचुअली पता चल गया कि भाई बहुत बहुत बड़ा कैपिटल चाहिए, वो कैपिटल अभी है नहीं, ठीक है।
ओके। है नहीं।
तो my father is a builder, तो आई रियलाइज्ड वन थिंग कि जब पापा 2002 2003 में चालू किए थे, तो मैं आपको रायपुर का ही बता सकता हूँ जो मेरे को पता है कि तब यहाँ पे ज़मीन का रेट वो सौ रुपये स्क्वायर फीट, दो सौ रुपये स्क्वायर फीट, तो तब जो स्कोप था ग्रोथ का वो टेन एक्स था, ट्वेंटी एक्स था, तो वो चीज़ बहुत अच्छी हो गई। लेकिन मेरे को लगा आज ऐसा कौन सा बिजनेस है जो अपने अर्ली स्टेजेस में है और जिसमें मैं आके अपना एक वेल्थ क्रिएट कर सकता हूँ, तो मेरे को लगा trading is the best career according to this time.
Okay so मतलब बिल्डर हैं, बिल्डर की फैमिली से आप आते हो एंड वहाँ पर आपने बिल्डिंग और ये सब चूज़ नहीं करके आपने लीगेसी से जो आते हैं लोग वो नहीं करके आपने चूज़ किया कि you will start stock market.
Yes. Hmm. Yes.
अब यार देखो, stock market जब हम स्टार्ट करते हैं तो you get multiple options, तो why not future and options, why not intraday, why only swing trading?
Hmm hmm hmm. देखो मैं आपको बताता हूँ कि इंट्रोडक्शन पे आई टोल्ड यू कि आई वॉज अ क्रिकेटर, ठीक है।
Okay
तो एकदम सिंपल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, ठीक है। देखो अगर मैं बोलूँ कि यार shashwat amrev को क्रिकेट खेलना चालू करना है, ठीक है, there are three formats, test match, ODI and T twenty.
okay hmm
Difference ये है कि when you play test match आपके ऊपर टाइम लिमिटेशन नहीं रहता, ठीक है, आपके पास पांच दिन है, आप जब तक नहीं आउट होगे तब तक आप बैटिंग कर सकते हो।
hmm
ओडीआई में you have fifty overs, T twenty में यू हैव ट्वेंटी ओवर्स। तो मैं इसको डिवाइड किया कि test match is equity, ODI is futures and T twenty is options, ठीक है। जब तक आप बैट पकड़ना नहीं सीखे हो, जब तक आपके पास टाइम आपके फेवर में नहीं है, अगर आप टेस्ट मैच में रन नहीं बना सकते तो इवेंचुअली आप टी ट्वेंटी में भी नहीं बना सकते, ठीक है।
ओके
तो ये मेरी थॉट प्रोसेस थी कि यार पहले इक्विटी में डिलीवरी उठा के Swing Trading चालू करना है, ठीक है। जो ल्यूब्रिकेटिंग लग रहा है कि नहीं यार this is so fascinating, this is so interesting, वो सब चीजों में नहीं जाना है स्टार्टिंग पे।
ओके और भाई ऑनेस्ट बताना, पहले महीने में लॉस हुआ है?
हम्म हम्म हाँ, जब trading स्टार्ट किया था, ठीक है, तो जब trading में स्टार्ट किया था तो सबसे पहला ट्रेड जो मैं लिया था वो वाज आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है।
ओके
तब ना मेरे को एक कॉन्सेप्ट नहीं पता था कि अगर हम लोग डेली टाइम फ्रेम में चार्ट की एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है, तो हम लोगों को ट्रेड भी डेली टाइम फ्रेम के ब्रेकआउट में लेना है, तो एकदम न्यू भी था, ठीक है। तो डेली टाइम फ्रेम में मैं ऐसा ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया आईसीआईसीआई बैंक पे, और ना वन आवर का ब्रेकआउट आया, मैं ले लिया बारह बजे, और जैसे ही तीन बजा वो स्टॉक घूम के वापस आ गया। अगले दिन वो स्टॉक खुला ढाई परसेंट नीचे, ठीक है, तो जो मेरा लॉस था वो था twenty three twenty four thousand. तो वैसे ही पहला नहीं, पहला ही ट्रेड, पहला ही ट्रेड, पहला ट्रेड ही twenty three twenty four thousand का लॉस था।
पहला पहला मंथ, पहला पहला ट्रेड ही लॉस में।
यस।
और भाई कितने अकाउंट ब्लो किया आज तक?
नहीं, अकाउंट ब्लो कभी नहीं किया, क्योंकि जैसे ही जो सबसे पहला ट्रेड था, ठीक है, उसके बाद मैं एक और ट्रेड लिया H D F C bank पे, ठीक है, जिसमें से तीन चार हज़ार का लॉस हुआ। तो मेरे को एक चीज़ रियलाइज़ हुई कि मैं एक अच्छा क्रिकेटर बनने के लिए मैं प्रोफेशनली आठ से दस साल प्रैक्टिस किया, लेकिन जब मैं trading को एज अ करियर चूज किया हूँ तो मैं यहाँ से मतलब आते ही साथ मैं सिक्सटी सेवेंटी परसेंट अपने कैपिटल का ट्रेड कर रहा हूँ, विच इज़ रॉन्ग।
ओके।
तो मैं क्या किया, फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास दस लाख रुपए है, ठीक है, तो मैं क्या किया कि उसमें से दो लाख रुपए तीन लाख रुपए से एकदम बेसिक Swing Trading चालू किया।
हम्म
तीन से चार महीना अपने अकाउंट को ब्रेक इवन में लाया ये दो लॉस के बाद। और उसके बाद जो मेरा एक ट्रेड था रिलायंस पे, जो चौदह परसेंट का मतलब ट्रेड था, तो वो ट्रेड ऐसा था कि उसके बाद मैं कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा। तो eventually after four months of starting trading, और क्योंकि इक्विटी में था तो ऐसा भी नहीं कि फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लॉस हो गया, तो this is how I started.
crazy. हाय दोस्तों, मैंने देखा काफ़ी लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कमेंट्स में कि Mudrex में आप कॉइन्स में ट्रेड कैसे कर सकते हैं, तो आज मैं आपको उसी के बारे में बताना चाहता हूँ। जैसे आपने आपको मैंने बताया था Mudrex पे 350 प्लस टोकन है, जैसे बिटकॉइन हो गया, इथीरियम हो गया, सोलाना हो गया। तो मैं अब आपको बताऊंगा कि यहाँ कॉइन्स बाय और सेल कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों बाय और सेल करने के पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको बताता हूँ platform का एक खास फीचर। चलो आ जाओ Mudrex पे, आपको यहाँ पर स्क्रीन आ जाएगी एक साइड पर, ठीक है। अगर आपको ट्रेड करना है तो उसके लिए आप Mudrex इनसाइट्स का भी हेल्प ले सकते हो। तो चलो आ जाओ मैं आपको फ़ोन पे दिखाता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पर सर्च किया बिटकॉइन, तो जैसे ही देखोगे आप यहाँ पर नीचे जाके तो इनसाइट्स का हेल्प आप ले सकते हो। जैसे आपको फंडामेंटल, टेक्निकल, सेंटीमेंट हर एक ऑप्शन मिलता है। मैं फॉर एग्जांपल टेक्निकल्स पे क्लिक करता हूँ तो आपको दिखेगा सारे इंडिकेटर्स की बाय और सेल रेटिंग आ रही है। Mudrex आपको ये भी देता है जिसके बेसिस में आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको क्या ट्रेड करना है, ठीक है। नीचे आप देखोगे आरएसआई का आपको जो रेटिंग दिख रहा है न्यूट्रल दिख रहा है, कुछ रेटिंग जो दिख रही है बाय दिख रही है। अब मैं आपको ना एक ट्रेड एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हम गए, बाय पे क्लिक किया। अब देखो जैसे हम बाय पे क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। आप वन टाइम भी इन्वेस्ट कर सकते हो, रेकरिंग भी जैसे एक एसआईपी होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, वैसे भी डाल सकते हो, या बाय द डिप भी कर सकते हो। तो जैसे मैं वन टाइम पे क्लिक करता हूँ, कंटिन्यू करता हूँ, तो आप यहाँ पर देखोगे मुझे अमाउंट पूछा। तो फॉर एग्जाम्पल मैं एक हज़ार रुपये यहाँ पर इन्वेस्ट करता हूँ, बाय नाउ पे क्लिक करता हूँ और आप देखोगे कि यहाँ पर ये मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट हो चुका है और मुझे दिखा रहा है बिटकॉइन मेरा जो है बाय हो चुका है एक हज़ार रुपये का। अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर मुझे ऐसा सेट करना है कि मेरा टारगेट और एसएल भी सेट हो जाए। अब देखो टेक प्रॉफिट क्या होता है, टारगेट। मैंने अभी खरीदा बिटकॉइन, आज से थोड़े ऊपर अगर मुझे बेचना है तो क्या टारगेट होगा, स्टॉप लॉस। अगर इससे इतना नीचे आ जाए तो मैं एग्जिट कर दूंगा। तो ये दोनों भी आप सेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर बटन पे क्लिक किया सेटअप वाला, ठीक है, जैसे ही क्लिक करोगे आपको ये पूछेगा कि आपका टारगेट क्या है। तो फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर लगाया कि अगर बिटकॉइन जो है छब्बीस पच्चीस परसेंट के नीचे चले जाएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, मैं उससे ज़्यादा लॉस होल्ड नहीं करूँगा। तो मैंने वो लगा दिया तो प्लेस ऑर्डर हो गया, देखो स्टॉप लॉस प्लेस हो गया। वैसे ही अगर मैं नीचे जाऊंगा तो ये मुझे पूछेगा टेक प्रॉफिट, टेक प्रॉफिट मतलब टारगेट। तो फॉर एग्जांपल अगर मुझे लगता है कि बिटकॉइन यहाँ से अभी बुल रन आएगा, 50% से ऊपर जाएगा, जैसे ही 50% जाएगा मेरा टारगेट हिट हो जाए, तो मैंने वो भी लगा दिया। तो आप देखोगे यहाँ पर वो भी हिट हो गया है। तो अब जैसे ही मेरा 50% से ऊपर बिटकॉइन जाएगा मेरा अपने आप एग्जिट हो जाएगा, और अगर मेरा 25% से नीचे जाएगा, जैसा आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। और दोस्तों आपको लिमिट ऑर्डर का तो पता ही होगा, जैसे Mudrex आपको ये भी फीचर देता है कि आप एक पर्टिकुलर प्राइस सेट कर दो, वहाँ पर आपका ऑटोमेटिकली ऑर्डर बाय ऑर्डर जो है प्लेस हो जाता है। और अगर आप Mudrex पे अपना अकाउंट ओपन करते हो तो आपको 25% का बोनस भी मिलता है, ज्वाइनिंग बोनस, जो आपको मिनिमम डिपॉजिट ऑफ 2000 INR पे मिलेगा। Link in the description and pin comments. तो भाई कितने से आपने trading स्टार्ट की?
15 lakh रुपीस।
और 15 लाख रुपए।
हाँ, अब ये क्वेश्चन पीपल विल आस्क कि 15 लाख रुपए 18 साल की उम्र में कहाँ से आए, तो I told you I my father is a builder, so to be very honest I come from a good background. My story is not rags to riches.
Okay, so <laughs> So भाई ज़रूरी नहीं है कि आप ड्रॉप आउट लो और फिर बिलियनर बन जाओ।
<laughs> Yes. हाँ। हम्म। यस।
ज़रूरी नहीं है कि you know आप एकदम ज़ीरो से स्टार्ट करो, पहला एक रुपये कमाया, पहला दो रुपये कमाया। यार आजकल की फैमिलीज सपोर्ट करती है। आप भी आजकल अगर फ़ोन चला रहे हो, हो सकता है आपके पेरेंट्स ने दिया हो।
हम्म हम्म हम्म।
बहुत बच्चे अब तो आईफोन चलाते हैं, हमारे टाइम में तो भाई सैमसंग भी लेना बहुत बड़ी बात होती थी।
हाँ। हम्म। हम्म। यस यस।
तो क्रेजी भाई।
नहीं, the point is I tell you one thing कि when I started playing cricket की when I said to my family कि नहीं नहीं इसी में करियर बनाना है, तो अकेडमी में भी कोई नहीं डालता था।
हाँ,
लेकिन इवेंचुअली व्हेन दे सॉ कि I am doing what I said, ठीक है, I am playing district, I am playing उसके ऊपर का लेवल, तो देन दे रियलाइज्ड कि नहीं यार, he says what he does, he has dedication for what he is doing, so I had that credibility.
कि फ्यूचर है। हाँ, Crazy crazy.
Yes.
So भाई आज तक आपका सबसे ज्यादा प्रॉफिट कौन से मंथ में या कौन से ट्रेड में निकला है?
Hmm. Hmm. भाई जो मेरा सबसे बड़ा प्रॉफिट आज तक जो ट्रेड में हुआ है वो था एक्शन कंस्ट्रक्शन पे, ठीक है।
मेरा फेवरेट स्टॉक है गाइस।
हाँ, पूरे इन- मतलब जितने इन्फ्लुएंसर्स आज तक पैदा हुए हैं या होने वाले हैं, सब लोगों को पता है कि शाश्वत भाई का फेवरेट है एक्शन कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो एक्शन कंस्ट्रक्शन का जब आप लोग चार्ट देखोगे डेली टाइम फ्रेम में, तो आप लोगों को दिखेगा कि वो 20 डीएमए डार्लिंग स्टॉक है, ठीक है। अगर आप लोग 20 डीएमए लगाते हो, जो कि Swing Trading के लिए बहुत अच्छा काम करता है, तो वो उससे एकदम मतलब उसी के साथ साथ मूव करता है, उसको ट्रेल करना बहुत ज़्यादा आसान है। तो वो ऐसा ट्रेड है जिसको मैं लिया था 7-8% के एक्सपेक्टेशन से, और उसको मेरे ख्याल से मैं रखा था 2 महीना 24-25% के आसपास।
अरे क्रेजी। और कितना बनाया भाई इसमें पैसा?
हाँ, 3.5 लाख के आसपास एक ट्रेड पे।
क्रेजी।
यस।
तो भाई आपको आई थिंक दो साल हो गए ना trading करते हुए।
हाँ, यस।
भाई दो साल में ऑनेस्टली बताओ कितना प्रॉफिट stock market से कमाया है? क्योंकि देखो आज के दिन में मैं रियल बात बताता हूँ एकदम, इतने सारे फर्जी इन्फ्लुएंसर हैं, ठीक है, डेली फोटो डालेंगे, 10 लाख कमाया, 20 लाख कमाया, 50 लाख कमाया, क्लोन ऐप से, और लोगों को सी बनाते हैं, ठीक है।
हम्म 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 हम्म। हाँ। हम्म हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो आपकी जर्नी मैंने खुद देखी, वेरीफाइड PNL मैंने खुद देखा, हम डिस्क्रिप्शन में पूरे 2 साल का PNL भी डाल देंगे।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
भाई 2 साल में कितना बनाया है और कितने से स्टार्ट किया था? 15 से आपने स्टार्ट किया था, कितना बनाया?
हम्म हम्म हम्म। आ, देखो सबसे पहली बात 15 से I started, ठीक है। उसके बाद दो साल में I turned that money into 34 to 35 lakh, 34.7 lakh something, and then I took 15 lakhs more, ठीक है, at the start of this year.
okay, Got it.
और उसके बाद से ये साल जो रहा है, जो स्टॉक सिलेक्शन के पहले रैली किए हैं, लाइक 10% 20% वाज लाइक, हाँ मतलब इट वाज लाइक जो कि आप डिफेंस वाले शेयर ले रहे हो वो 25-30% मूव कर रहे हैं, तो I made like now my I will say it's close to 1 CR, close to 1 CR, yes
तो पीनट्स है ब्रो, पीनट्स, close to 1 CR. So guys, मतलब बहुत ही कम आपको ऐसे लोग देखने को मिलेंगे कि 15 लाख से चालू किया, 35 लाख तक अपना कैपिटल ले आया 2 साल के अंदर, और उसके बाद 15 लाख और वहां पर रखे, डाला, तो अराउंड 50 होता है, और 50 से फिर अभी सिर्फ 20 दिन में इन्होंने 5 लाख कमाया। तो भाई ये 5 लाख कैसे कमाए?
yes. भाई सबसे पहला जो ट्रेड था, uh, मेरे को जहाँ तक याद आ रहा है, मैं लिया था अडानी टोटल गैस पे, एक उसमें डेली टाइम फ्रेम के ट्रायंगल का ब्रेकआउट रिटेस्ट हो रहा था, मैं रिटेस्ट में ले लिया था, ठीक है।
हाँ जी,
उसके बाद क्या हुआ कि 3 तारीख को जब पोल्स का रिजल्ट आया तो आई विल टेल यू कि वो जब खुला वो स्टॉक, ठीक है, तो मेरे ख्याल से मैं 15 लाख रुपए 18 लाख रुपए प्रॉफिट पे था, ठीक है, क्योंकि वो 10-15% पहले ही ऊपर आ चुका था, उसके बाद वो खुला 15% ऊपर, तो इट वाज लाइक टू हैप्पी।
समझ गया। वो उसकी स्टोरी तो गाइस क्रेजी है,
उसके बाद हाँ, उसके बाद मैं सोचा कि कल जब 4 तारीख को रिजल्ट आएगा 340 370 सीट्स पार करेंगे, उस, उसके आगे मैं नहीं बता रहा था।
इसीलिए इतना हंस रहे हम लोग।
हाँ।
गाइस अगर मैं एकदम सीरियस नोट से बताऊँ मैं इतना क्यों हंस रहा था, तो इस बंदे ने स्टॉक उठाया, हम जा रहे थे साथ में ये कैमराज लेने पॉडकास्ट के लिए, and I also saw the chart and मेरा मन ऐसे किया कि मैं बहुत सारे स्टॉक पे लगी हुए थे पैसे, तो मेरे पास पलटी कर देता हूँ।
हम्म,
वो सारे बुक किए, कार ये चला रहा था, बुक किया और मैंने तुरंत तुरंत ATGL पे डाल दिया।
हम्म,
अगले दिन मार्केट खुला 3 तारीख को, ठीक है, उस दिन तो शाम तक के एक मतलब 10% तो बढ़ गए थे स्टॉक्स।
हम्म, हम्म।
3 तारीख के पहले आई थिंक सैटरडे संडे था, है ना, तो 2 और 1 को सैटरडे संडे था,
हाँ हाँ यस, सैटरडे संडे फर्स्ट को पोल्स आया, सैटरडे संडे, और 3 को जब मार्केट ओपन हुआ तो पोल्स पे रिएक्ट किया।
तो अपन फर्स्ट को चले गए थे ना वहां पर आ, कैमरा लेने।
आ, नहीं नहीं, ट्वेंटी एट्थ को अपन थे साथ, हाँ।
ओके, तो मार्केट अपना ये 3 तारीख से पहले एक जो ट्रेडिंग डे था उस दिन अडानी के स्टॉक्स ने 10% रैली किया था और हम दोनों ने सुबह पोजीशन बनाई थी, इसने तो एक दिन पहले ही बनाई थी। जब 3 तारीख को रिजल्ट आया तो भाई क्या मज़ेदार था, मतलब मैंने 12-13 लाख रुपए लगाए थे और वो 5-6 लाख रुपए ऊपर, और इसने तो भाई 50 पेटी लगा दिए थे, 5-7 लाख रुपए तो इसका आराम से बन गया था, और उस दिन तो इसका 10-15 पहुंच गया था ना।
हम्म। आराम से।
हम दोनों बैठे हैं आराम से। इंडिया में बहुत सारे मिनिस्टर्स ने बोला कि you know market चार तारीख को ऊपर करेगा।
हम्म चार जून के बाद बाय कर लो तो हाँ। हम्म।
भाई चार जून को दोनों एक दूसरे को कॉल कर रहे हैं, क्या हो रहा है?
यस।
दस परसेंट का लोअर सर्किट भाई, मतलब majority of the profits were gone, but still we made money.
हम्म हम्म हम्म। hmm. ठीक है, देखो देर इज नो रिग्रेट। अगर ना मैं आपको एक सच बात बताता हूँ कि जब मैं पहले ना सारे स्टेट इलेक्शंस का डेटा एनालाइज किया, ठीक है, कि कौन से स्टेट इलेक्शंस पे मतलब कैसे वोटिंग परसेंटेजेस गए ये वो, तो मेरी खुद की भी एनालिसिस थी कि 340 सीट्स प्लस आ जानी चाहिए, ठीक है, 300 मैं भी एक्सपेक्ट नहीं किया था, ठीक है।
हम्म।
तो it was good because we chose the brave decision, you know, we chose brave decision.
चलो ठीक है, कुछ तो कमाया ना, better than the brokies who are sitting in house enjoying their parents money, right?
हाँ हाँ, yes, better than the brokers, sure, for sure, for sure,
Guys मेरे लाइफ में सिंपल है, you should be better than the brokies. Brokies कौन होते हैं? जो घर में बैठ के अपने मम्मी पापा का पैसा एंजॉय कर रहे हैं और खुद कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, महीने का दस हज़ार भी नहीं कमा सकते और कमेंट करने बोलो तो हज़ार कमेंट कर देंगे।
yes.
But you guys are the real people because you are watching this video and learning something from this. So भाई अब देखो, आपने पैसा तो कमा लिया, आगे क्या है?
हम्म हम्म
आगे पाँच साल बाद, दस साल बाद मिस्टर अभिषेक तिवारी कहाँ देखते हैं अपने आप को?
हम्म हाँ। अ, मेरे ख्याल से जब मैं trading करना स्टार्ट किया था, ठीक है, तो मेरा एम अच्छा ट्रेडर बनना था, मनी वाज सेकेंडरी, ठीक है, क्योंकि मेरे को था यार कि अगर आपके पास मान लो फंड नहीं है, ठीक है, आज की डेट में आपको पता है कि फंडिंग वगैरह कितनी अच्छी हो रही है, आजकल ट्रेडर्स को भी फंडिंग मिल रही है, वो सब जो funded अकाउंट्स वगैरह, ठीक है, तो if you are very good at trading, if you have skills, money will follow you, ठीक है।
हम्म हम्म हाँ जी,
तो वो ऑलवेज एक मतलब कॉन्सेप्ट था।
नाइस।
और जैसे अभी मैं इंस्टा चालू किया लगभग तीन महीने पहले, ठीक है, तो जब दस हज़ार फॉलोअर भी हुए थे ना, I tell you this thing कि पीपल विल मैसेज यू कि भाई मेरे पास दस लाख है, मैनेज कर दोगे क्या, मेरे पास बीस लाख है, मैनेज कर दोगे क्या।
हम्म हाँ हाँ, बहुत मैसेज आते हैं।
तो if you have skills, money will follow, but if you are worried at the start कि अरे यार मेरे पास पैसा नहीं है इसलिए मैं नहीं करूंगा, then you are making excuses. Yes.
हम्म सो भाई मैं आपके साथ अब नॉर्मल सा एक रैपिड फायर राउंड खेलने वाला हूँ, जहां पर क्या होता है कि बहुत सारे गेस्ट जो होते हैं कभी कुछ सोच के आंसर दे देते हैं, तो मैं ऐसे इसलिए करता हूँ ताकि एकदम ऑनेस्ट दिल से आवाज़ आए, ठीक है।
Hmm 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 हाँ हम्म
मैं आपसे पाँच से दस क्वेश्चन पूछूंगा, वेरी शॉर्ट फॉर्म में आपको आंसर देना है।
हम्म
सबसे ज़्यादा ट्रेड आज तक कितने लिए हैं?
एक दिन में दो।
एक दिन में सिर्फ दो ट्रेड?
हाँ, क्योंकि bro swing trader, intraday तो आई डोंट डू.
Swing trading, हाँ हाँ नाइस।
हाँ,
सबसे बड़ा लॉस कितना हुआ आज तक?
वन लाख एटी थाउजेंड।
वन लाख एटी। कौन से ट्रेड में हुआ ये?
मेरे ख्याल से वो ट्रेड था H D F C bank.
H D F C. सबसे बड़ा प्रॉफिट कौन से ट्रेड में हुआ?
हाँ, Action construction, as I told, approx three point five lakh something.
उसके बाद जो अभी ये बीस दिन में पाँच लाख कमाया, मल्टीपल ट्रेड्स हैं ये?
हाँ, दो ट्रेड्स हैं, एक ए टी जी एल में अडानी टोटल गैस में और एक वर्ल्ड मैप ट्रांसफार्मर पे, दो ट्रेड्स।
ओके। सबसे ज़्यादा पैसा कितने दिनों के अंदर बना है?
सबसे ज़्यादा पैसा, सबसे अच्छा मंथ तो, तो टू बी वेरी ऑनेस्ट यही था जिसमें बीस दिन में ही 5 लाख रुपए बने, वरना तो लगता है एक आध महीना डेढ़ महीना खींच जाता है।
जून था। वाह। एक ट्रेड में सबसे ज़्यादा रिटर्न कितना निकाला है?
Twenty four twenty five percent.
एक ट्रेड में आपने 25% का रिटर्न निकाला है, और वो भी 20-50 lakh रुपए के साथ, और इसका वेरीफाइड PNL है, राइट?
हाँ, यस, जो action construction that I told. यस yes yes yes.
और अभी आप क्या मेडिटेशन करते हो?
हम्म। मेडिटेशन नहीं, पहले करता था, now I don't do.
So ये इमोशंस कैसे मैनेज करते हो? क्योंकि मुझे पता है आपके पास 50 लाख 1 करोड़ रुपए हैं, आप जिससे खेल रहे हो, और जब आपका 10 लाख 5 लाख का PNL चलता है, वो तो मैंने इनके फ़ोन पे डायरेक्टली सामने देखा हुआ है।
हम्म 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 हम्म
तो जो यहाँ पर एक्टिविटी होती है, क्योंकि मुझे पता ऑडियंस के फ़ोन इसमें भी होती होगी, इसको कैसे मैनेज करते हो?
हम्म हम्म। भाई I give you honest answer, ठीक है? अगर trading में डिसिप्लिन चाहिए, ठीक है, मेंटल कंट्रोल, मेंटल टफनेस चाहिए, तो आपको वो चीज़ अपने पर्सनल लाइफ पे रिफ्लेक्ट करनी पड़ेगी। अगर आप अपनी पर्सनल लाइफ में डिसिप्लिन नहीं हो, इमोशनल कंट्रोल नहीं है, तो वो चीज़ trading में भी नहीं आएगी।
हम्म। हम्म।
क्योंकि मैं पाँच साल की उम्र से I used to play cricket professionally, तो वो चीज़ थी कि यार छः बजे की प्रैक्टिस, साढ़े पाँच बजे ग्राउंड, तीन बजे की प्रैक्टिस, ढाई बजे ground.
हम्म। हम्म।
There is no Saturday, there is no Sunday, there is no going out with friends, there is no going to any farewell. काम का मतलब काम। तो वो डिसिप्लिन इंडिविजुअल, वो एथलीट मैं शुरू से था, तो मेरे को टू बी वेरी ऑनेस्ट कभी भी दिक्कत नहीं हुई। I tell you one bonus point, okay? देखो, कभी भी आप जब इतने टाइम से ट्रेड कर रहे हो या जितने भी आप ऑडियंस देख रहे हो, एक चीज मेरे को बताना, जब भी आप लोगों की trading में एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा रहती है, क्या रिटर्न्स बहुत कम बनते हैं?
ट्रू।
ठीक है। और जब trading में एक्सपेक्टेशन कम रहती है कि यार मैं लिया कि पांच परसेंट के लिए, मतलब पांच परसेंट का सोच के और डेढ़ दो परसेंट का स्टॉप लॉस लगा लिया, तो क्या वो ट्रेड होता है जो दस बारह परसेंट चल जाता है?
सही बात है।
कभी सोचा है क्यों?
क्यों?
मैं आपको बताता हूं। देखो, एक्सपेक्टेशंस ना हमेशा उन चीजों से रखनी चाहिए जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो, उन चीजों से नहीं जिसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। आप rather than expecting high standards from yourself कि यार मैं हर दिन सुबह छह बजे उठूंगा, मैं अपने वीकेंड्स को मतलब बर्बाद नहीं करूंगा, पार्टीज नहीं करूंगा, मैं हर वीकेंड हर दिन चार सौ पाँच सौ पार्ट चार्ट्स देखूंगा, इस चीज को छोड़ के व्हाट डू यू एक्सपेक्ट कि यार ये ट्रेड मेरे को बीस परसेंट दे दे, ये ट्रेड मेरे को तीस परसेंट दे दे।
हम्म।
यू आर एक्सपेक्टिंग उस चीज से जिसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, और आपकी पर्सनल लाइफ जो आप कंट्रोल कर सकते हो उसमें आपका कितना कंट्रोल है, it's nil, you know.
हम्म। वो तो भाई। So guys, this is the truth, like everyone has 24 hours and उस 24 आवर्स में अडानी, अंबानी, गोदरेज जो भी लोग हैं सबके पास 24 आवर्स थे। वो लोग काम करके ऊपर चले गए और हम जैसे लोग जो कुछ लोग होते हैं वो टाइम पास करते रह जाते हैं लाइफ में, इसलिए हमारे पास शायद ग्रोथ छोटी है। मे बी हमारा लक भी ख़राब हो, उनका लक ज़्यादा बेटर हो, but it's another part of the game.
Hmm
बाकी भाई ने एक बहुत सही बात बोली जो I think it's a learning, कि जो लोग हैं वो मेहनत नहीं करते और एक्सपेक्ट करते हैं कि बहुत अच्छा चल जाए।
hmm
तो it's like in it's a relationship, right, कि आप शादीशुदा हो और आप अपनी वाइफ को टाइम नहीं दे रहे हो और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो आपके लिए डेली मिठाई बनाए।
it's same. Hmm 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 हाँ, कि your marriage will last forever.
it won't.
सो आप अपनी वाइफ को टाइम नहीं दे रहे हो और वो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो डेली आपके लिए मिठाई बनाए और चीज़ें ठीक करें।
Yes. हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ।
क्रेजी भाई, crazy.
हम्म
Do you also think ये जो रिलेशनशिप पार्ट होता है, लव पार्ट होता है, ये एज अ ट्रेडर की लाइफ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट लेके आता है?
हम्म। भाई ये ना बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है। नहीं, to be very honest depends कि आप किसको डेट कर रहे हो, ठीक है, आप दोनों का एम क्या है, you are dating casually, seriously, how do you guys know each other, वो लड़की कैसी है, तो वो <laughs> बहुत सब्जेक्टिव क्वेश्चन है।
ओके। हम्म। ब्लश कर गया ये तो।
<laughs> नहीं नहीं, लेकिन अगर the girl is good then no no issue.
Okay भाई, ब्लश कर गया ये।
नहीं।
एनीवेज ठीक है भाई, बैक टू द टॉपिक।
हाँ हाँ।
तो भाई देखो, सब चाह रहे होंगे, अब देखो बहुत ज़्यादा आप लोगों ने सुन लिया कि इन्होंने पैसे कमाए, लॉसेस किए, ट्रेड्स भी दिखाए, दो साल का वेरीफाइड PNL भी है भाई, एक करोड़ पे बैठा है आज।
हम्म हम्म
कैसा लगता है जब आप एक खोखे के कैपिटल से ट्रेड करते हैं?
हम्म कैसा लगता है? You feel good, you feel good, ठीक है।
Okay.
देखो आई टेल यू कि मूड ना चेंज होता है, ठीक है।
<laughs> Got it.
हाँ, see when something bad will happen ना, ठीक है, जब कुछ बुरा होता है ना, तो sometimes sometimes you will feel arrogant, ठीक है, कि यार मैं 20 साल का हूँ, मैं 20 साल की उम्र में I have been a phenomenal cricketer, I have been a phenomenal businessman and now I have started content creation and now I am doing good, ठीक है।
Okay.
लेकिन most of the time when you are focused in your work, तो हमेशा ये लगता है कि यार और मेहनत करना है, दिस इज लाइक कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है। अगर वो बिलियनर वाले एम तक जाना है, अगर उस लेवल को अचीव करना है, तो मेरे को आज तक नहीं पता कि ऐसा क्या करना है कि 1 करोड़ को 8000 करोड़ कर दूं, ठीक है।
Hmm.
तो तब वो रियलाइजेशन जब हिट करता है तब तो इट्स ये भाई बहुत मेहनत करना है, लेकिन sometimes you feel yes arrogant,
Crazy. You feel थोड़ा एरोगेंट एंड थोड़ा गुड।
sometimes like 5% of the times.
ऑब्वियसली बात है, एक करोड़ रुपए तो आना चाहिए भाई।
हम्म
मतलब इंडिया में सिर्फ तेरह हजार लोग हैं according to the Google database U H N I, इसका मतलब होता है ultra high net worth individual.
हम्म
In India there are only thirteen thousand plus ultra high net worth individuals who are worth more than two fifty crore.
Okay.
सिर्फ 140 करोड़ की कंट्री है and according to Google, Google ये बोल रहा है कि सिर्फ तेरह हजार से कुछ थोड़े ज़्यादा लोग हैं जिनकी एसेट्स ऑन पेपर ढाई सौ करोड़ से ज़्यादा है।
हम्म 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 मैं आपको एक बात बताऊं, अ, जैसे हम लोग जब Swing Trading और ऑप्शन trading का बात डिस्कस कर रहे थे, तो हुआ क्या कि पहले what people used to think कि wealth is a long term process, ठीक है, कि अगर वेल्थ बनाना है यार तो ना स्टॉक को खरीद के छोड़ दो 5 साल के लिए, 10 साल के लिए।
हम्म।
लेकिन ना पिछले 2 से 3 साल में इवेंचुअली कोविड के बाद इन्फ्लुएंसर्स बहुत ज़्यादा आए, ठीक है।
हम्म।
देयर आर इन्फ्लुएंसर्स कि जो व्लॉग कर रहे हैं, मतलब एकदम रेगुलर बेसिस पे दे आर शोइंग कि यार मैं आधा टाइम दिल्ली में हूँ, ठीक है, और ये देखो मेरे 5 लाख का प्रॉफिट चल रहा है, ये देखो मैं मेक्सिको में हूँ, मेरे 5 लाख का प्रॉफिट चल रहा है।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ।
गाइस एडिटिंग चल रही है, क्योंकि मेरे को पता है कि जब मैं स्विंग ट्रेड करता हूँ और उसके साथ अगर मैं कोई दूसरा काम चालू करूँ ना तो मेरे trading पे इफेक्ट दिख जाता है।
हाँ भाई। हम्म ट्रू।
और जो लोग इंट्राडे कर रहे हैं, जो लोग ऑप्शंस कर रहे हैं, मेरे को मेरे को पता है कि it's it's not a piece of cake कि हाउ पीपल शो।
वो तो क्रेजी है। हाँ भाई, मतलब दूर से दिखा रहे तुम्हें कि एकदम क्रीम वीम है और अंदर जाओगे तो भाई गटर जैसा ब्रेड होगा।
Yes. हम्म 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 क्योंकि क्या होता है ना, देखो अगर ना देर आर टू थिंग कि ये पॉडकास्ट एक मिलियन प्लस भी जा सकता है, ये पॉडकास्ट हंड्रेड के प्लस भी जा सकता है, डिपेंड्स कि व्हाट आई स्पीक, ट्रूथ और लाई।
हम्म। या या
अगर एक मिलियन प्लस ले जाना है तो मैं बताता हूं क्या बोलना है, ठीक है, कि भाई देखो दिन में पंद्रह से बीस मिनट रात को एनालिसिस करो।
और कल एक लाख रुपए बन जाएंगे।
हाँ, trading will give you freedom, ठीक है, time freedom only trading can give you. भाई नाइन टू फाइव आप नौकरी कर रहे हो पच्चीस हजार रुपए की बैंगलोर में, क्या मतलब है, क्या मतलब? स्टार्ट trading, समझे, वो पच्चीस को पांच लाख करो, वो पांच को बीस करो, this is how your life will work.
हम्म। ऐसा इन्फ्लुएंसर्स पोर्ट्रे करते हैं।
कि आप मैक्सिको में हो, हाँ स्पेन में हो, बीच बीच में हो, ये पॉडकास्ट एक मिलियन प्लस जाएगा। लेकिन अब अगर मैं सच बोलूं, ठीक है, कि भाई अगर आप शुरुआत ऑप्शन trading से किए हो,
हम्म।
रेड फ्लैग भाई, सॉरी टू से, बट अब है तो है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बोलूं कि आपको दो सौ, तीन सौ, चार सौ चार्ट हर दिन देखना है, आपको अगर अरबपति बनना है तो आपको वो लेवल का डेडिकेशन इस काम को दिखाना पड़ेगा।
तो वो तो ये कर नहीं सकते।
हाँ, तो वो इवेंचुअली अगर लाखों लोग कोई आते हैं ना तो सौ दो सौ लोग करते होंगे, तो उससे ज्यादा तो मेरे को नहीं लगता कि करते होंगे। और they are the ones who make it.
Got it. Got it.
Yes,
तो अभिषेक भाई, it was really nice speaking to you, but I would also love to know, and I think my audience also would want to know कि भाई ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है जो आप यूज़ कर रहे हो।
thank you. Hmm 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 हम्म
मतलब it's really hard to believe, but अब तो वेरीफाइड PNL है तो वी कैन बिलीव कि पंद्रह लाख से आपने अपना कैपिटल एक करोड़ कर दिया, थोड़ा बहुत अपने से भी ऐड किया।
hmm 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 हम्म हम्म हाँ हाँ हाँ।
ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है जो पंद्रह लाख को पचास लाख बना देती है?
हम्म हम्म देर आर टू स्ट्रेटजीज, ठीक है, दो setup which I use. One is जो मैं कभी सोशल मीडिया में मेंशन नहीं किया, और one I will tell you which is a twenty day moving average super swing trading setup. I will show you कि how it works. Do you want me show in this in this part?
okay. आ, नहीं, उसके लिए ना अपन एक नेक्स्ट वीडियो करेंगे।
हम्म हम्म देखो मैं आप, मैं आप लोगों को सिंप्लीफाई करता हूँ।
आप ऐसे बता दीजिए कि करना क्या होता है। जैसे ट्वेंटी, चलो ट्वेंटी डेज का आपने मूविंग एवरेज तो लगा दिया।
हाँ हम्म नहीं, I am explaining you from basics, ठीक है।
ओके।
देखो जब आप लोग यूट्यूब पे देखते हो जो ट्रेडर्स लाइव आते हैं, ठीक है, टू बी वेरी ऑनेस्ट जिसका जिस दिन बर्थडे आता है वो वो मूविंग एवरेज लगा के इंट्राडे trading कर रहा है।
हाँ। <laughs>
हाँ, जो जिसका सात तारीख को आ रहा है वो सेवन ई एम का कोर्स बेच रहा है, जिसका आठ तारीख को आता है वो आठ का बेच रहा है, ठीक है। लेकिन कौन से चार हैं जो प्रूवन है, जो हर मार्केट में काम करते हैं और हर टाइम फ्रेम में काम करते हैं। तो I will tell you there are चार मूविंग एवरेज, ठीक है, twenty, twenty day moving average, fifty, hundred and two hundred, ठीक है। ये मैथमेटिकली प्रूवन है, ये दुनिया के सारे मार्केट में काम करते हैं और सारे टाइम फ्रेम में एक जैसा काम करते हैं, ठीक है, है ना।
या ट्रू ट्रू ट्रू.
तो 20 डे मूविंग एवरेज क्या होता है कि आप डेली टाइम फ्रेम को सेलेक्ट करो, टाइम फ्रेम कोई भी हो सकता है, लेकिन I am telling you what works best for me, ठीक है। मैं क्या किया, डेली टाइम फ्रेम में लेट से, आ, कौन से स्टॉक का एग्जांपल दें,
H D F C bank,
H D F C bank तीन साल से साइडवेज है, ब्रेकआउट स्ट्रेटजी है ना, आ, आई नहीं, हाँ एस, ठीक है।
Reliance, Ace,
देखो तो हम लोग जैसे एस कंस्ट्रक्शन का डेली टाइम फ्रेम ओपन किए, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले सपोर्ट या रेजिस्टेंस मार्क करेंगे कि नो ट्रेडिंग जोन कौन सा है, ठीक है। जब उस स्टॉक में ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आएगा, ठीक है, लेकिन हम लोग बुल फेज में तो let's talk about breakout only, ठीक है, कि जब उस स्टॉक का ब्रेकआउट आएगा, ठीक है, तो लोगों को क्या हो जाता है, फोमो हो जाता है कि यार इतने दिन वेट किए और आठ परसेंट की कैंडल बन गई, अब उसमें एसएल कहाँ लगाएँ, ठीक है, इस टाइप की चीज होती है।
हाँ, हम्म
और डर लगता है अगर फेक ब्रेकआउट हो गया तो, तो क्या होगा।
हम्म
आई विल टेल यू कि जब कोई स्टॉक ब्रेकआउट देता है, ऊपर जाना चालू करता है, तो जो फर्स्ट करेक्शन अपनी करता है वो करता है ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज पे, ठीक है।
हम्म
ये trading का एक मतलब ओल्ड एज कोटेशन है कि सबसे बड़ा पैसा तब बनता है जब ट्वेंटी डीएमए बच जाता है।
ओके
बच जाता है का मतलब प्रोटेक्ट हो जाता है, ठीक है, ये ओल्ड एज कोटेशन है।
ओके
तो आपको क्या करना है कि डेली टाइम फ्रेम में लेवल्स ड्रॉ करो, support resistance, twenty day moving average लगाओ। आज ही रात को जाने के बाद आप लोग पूरा बैक टेस्ट करो सारे स्टॉक्स में, ठीक है, कि कौन से स्टॉक्स में काम कर रहा है नहीं कर रहा है। आप लोग को दिखेगा कि मोस्ट ऑफ द स्टॉक्स में इट इज वर्किंग लाइक, मतलब मैं यही बोल सकता हूं कि लोग जो एक्सपेक्ट भी नहीं किए होंगे, ठीक है।
हम्म हम्म
ब्रेकआउट के बाद first correction twenty day moving average पे।
ओके, तो सिंपल जहाँ तक मैं आपकी स्ट्रैटेजी समझ पाया जिससे आप पंद्रह लाख से पचास लाख बना चुके हैं कि ब्रेकआउट आता है, उसके बाद जैसे ही पहला करेक्शन होता है स्विंग में वन डे के टाइम फ्रेम में आप एंट्री ले लेते हैं with a technical SL, higher high higher low, lower high lower low, और जैसे ही वो उसका हाई निकलता है अपना ऑल टाइम अपना जो हाई लगाया था
हम्म हम्म हाँ। हम्म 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 हाँ हाँ हम्म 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 जो रिसेंट वाला जो हाई बनाया वो जब क्रॉस होता है तो इफ यू आर बिगनर तो आप बुक कर लो।
तो आप एग्जिट कर लेते हो।
और अगर आप लोग को ये स्ट्रेटेजी छह महीना एक साल हो चुका है कि you are like very comfortable, है ना, आप पैसा कमा चुके हो कि रिस्क यार ठीक है, मेरे को पता है कि फर्स्ट करेक्शन थी, ये स्टॉक यहाँ वापस नहीं आएगा, तो समटाइम्स मैं होल्ड भी लंबा कर लेता हूँ, मोस्ट ऑफ द टाइम मैं करता हूँ hold।
हाँ। हम्म हम्म Got it. And F N O traders जो हैं उनके लिए तो मैं बहुत सॉरी बोलूँगा। सो, मैंने एक बहुत फेमस अभी कोट देखा भाई, जो जिनके पास पैसा नहीं होता वो सिगरेट से ज़्यादा एडिक्टेड होते हैं, जो मिडिल क्लास होते हैं वो मारिजुआना करते हैं, और जो अपने आप को बहुत स्मार्ट समझते हैं वो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की trading करते हैं।
हम्म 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 हाँ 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 यस यस यस
एंड People say that smartness is okay but being over smart is not, right?
हम्म। हाँ, डेफिनेटली भाई, डेफिनेटली।
And he has myself like you know मैंने देखा है इनको कि शिफ्ट किया स्विंग पे and he is making money. Strategy भी बता दी। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर आपको इनसे क्वेश्चंस पूछने हैं तो हम इसका सेकंड एपिसोड भी लेके आएंगे बहुत जल्दी। फटाफट कमेंट्स पे डाल दो जो भी आपको डाउट्स हैं, उसके रिलेटेड हम जो है एक पूरा क्वेश्चन आवर रेडी करके आपके क्वेश्चंस इनसे पूछेंगे, जिससे कि आपको भी समझ में आ जाएगा। भाई वेरीफाइड PNL का लिंक आप मुझे दे देना, मैं स्क्रीन पे भी आपको दिखा दूंगा, साथ में डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
And thank you so much for watching this video. Stay tuned for the episode 2 with Shashwat Amrev.